हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी को सबसे पहले जय श्री श्याम। सो गाइज़, अपना वीडियो मैं अपने पिछले वीडियो से ही जो है स्टार्ट कर रही हूँ और मैंने आपको बताया ही है कि मैंने बहुत सारे जो है kitchen के डब्बे वगैरह धो करके सुखाए हैं धूप में और अभी मैं इनको ना वापस से समेटने के हिसाब से इनको पोंछ रही हूँ और मिष्टी जो है आ गई है मेरी हेल्प करने के हिसाब से। और मिष्टी और भृगु दोनों ही छत पर हैं और भृगु भी ना आजकल अपनी जीजी के साथ साथ पूरे काम करता है वो, और वो भी बोलता रहता है कि मम्मी मैं भी आपके साथ जो है पूरी पूरी हेल्प करूँगा। और जो मैंने अपनी धूप में दाल वगैरह सुखा करके रखी हैं तो मैं उन्हीं को लाने का मिष्टी से जो है बोल रही हूँ कि तू सारी लेकर के आ जा, तो मैं जितने भी डब्बे हैं और जितनी भी दालें हैं मतलब जो सुखाई हैं धूप में उनको मैं रख दूँगी इन डब्बों के अंदर। अच्छा, अभी ये चीज़ अच्छी हो गई है कि दोनों बच्चे जो जो हैं इतने बड़े हो गए हैं कि वो थोड़ी-थोड़ी सी जो है हेल्प मेरी कर ही देते हैं। ऐसे जैसे कोई सामान आपको पकड़ा पकड़ाना है या जैसे कि अभी डब्बे मैंने सुखाए हैं तो मिष्टी ने सारी दालें मुझे ला करके दे दी हैं तो मैं भर दूँगी इनको। और ना वो लेकर के भी चले जाएंगे नीचे, मतलब मेरे साथ में एक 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 डब्बा जो है वो नीचे लेकर के भी चले जाएंगे। तो ये एक अच्छी बात है कि बच्चे होते हैं मतलब घर में तो बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है, नहीं तो फिर अकेले ही सारी चीज़ें जो है करनी पड़ती है। पहले तो मैं सब चीज़ें अकेले ही करती थी क्योंकि बच्चे छोटे थे, पर अभी यह है कि अब थोड़े से बड़े हो गए हैं तो थोड़ी बहुत छोटी मोटी सी हेल्प जो है मेरी हो जाती है अभी। और यहाँ पर जितने भी सारे कपड़े हैं इनको भी मैं नीचे लेकर के जाऊंगी। तो ये अच्छे खासे सूख गए हैं और देखिए भृगु और मिष्टी दोनों नंबर वाली नंबर से नीचे जा रहे हैं और डब्बे जो हैं वो एक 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 डब्बे को लेकर के आ रहे हैं जा रहे हैं। तो ये एक हेल्प कर रहे हैं वो मेरी, तो एक तरीके से मेरे लिए भी अच्छा ही है। पर यही है कि हमारी सीढ़ियों पे थोड़ा सा डर रहता है बच्चों का, तो मैं उनसे बोल ही रही थी कि संभल संभल के जाना अच्छे से। तो बस मैं उनको देखने में भी लग रही थी, उनको बोल भी रही थी इस चीज़ के लिए। और यहाँ पर ना मैं अभी छत की झाड़ू भी लगा लूँगी, बहुत ज़्यादा ना गंदी हो रही है छत। एक्चुअली क्या है, अभी बारिश होकर के फ्री हुई है, उसके बाद ना जो पूरी हो जाती है ना काली काली सी पूरी छत, तो वैसी हो गई है और उसके बाद इसी पपड़ियाँ सी निकलने लग गई हैं। तो इसको मैं अच्छे से समेट करके जितना भी सारा कप, कचरा है इसको मैं समेट करके एक पॉलीथिन में जो है इकट्ठा कर लूँगी, क्योंकि कि इतने दिनों से क्या है मैं जब जब भी झाड़ू लगाती थी तो सा, साइड में ही सारा कचरा कर देती थी, पर आज मैं पूरा कचरा अच्छे से समेट करके इस पॉलीथिन में जो है भर लूँगी। तो छत का काम फ्री करने के बाद फटाफट से kitchen में लगी हूँ और दाल मैंने चढ़ा दी है, मतलब दाल तो मेरी बन चुकी है और इसमें बस मैं अभी चावल जो मैंने भिगो करके रखे हैं तो चावल चढ़ाऊँगी। तो खाने में हाँ बच्चों का फेवरेट दाल और चावल ही बन रहे हैं और आज है मेरे व्रत, तो मुझे अभी खाना खाना है शाम के टाइम में ही। और खैर मैं फलाहार तो खैर कर ही लेती हूँ, सुबह कुछ ना कुछ मतलब कुछ भी खा ही लेती हूँ मैं, ऐसा है।
तो अभी यहाँ पर दाल में तड़का लगाना बाकी है। अभी सिर्फ मैं चावल चढ़ा रही हूँ। चावल में मैंने अपने हिसाब से पानी डाल दिया है, थोड़ा सा घी डाला है। घी में पानी चावल जब चढ़ाती हूँ कुकर में तो पानी में ही डाल देती हूँ। तो यहाँ पर इतनी देर में जो है मेरे चावल बन करके रेडी हो जाएंगे। तो चावल भी मेरे बन गए हैं। एक तरफ दाल में भी मैंने तड़का जो है लगा दिया है। अब बस मुझे कुछ रोटियाँ सेकनी है तो वो मैं जो है सेक लेती हूँ। वैसे मैं मोस्टली शाम के टाइम में जब भी दाल चावल बनाती हूँ तो रोटी नहीं बनाती हूँ, पर आज मेरे व्रत है इसलिए मैं कुछ रोटी जो है बना लूँगी, क्योंकि सिर्फ हम दाल चावल खाते हैं ना तो उससे जल्दी से भूख जो है लग ही आती है। अगर हम चावल की क्वांटिटी कम रखेंगे और रोटी ज़्यादा खाएंगे ना तो फिर इतनी भूख जो है नहीं लगेगी। तो यहाँ पर मेरी रोटियाँ भी जो है सिक करके बिल्कुल तैयार हो गई हैं। तो यहाँ पर जो मेरा खाना है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। तो अभी बस मैं खाने की जो है प्लेट लगा लेती हूँ। खाने में रख लिए है मैंने दाल, चावल, रोटी, कुछ मैं खीरा भी रखूँगी क्योंकि के ना अभी मैंने खीरा रखा हुआ था तो वो काट लिया है। और ये प्लेट जो है मैं भगवान जी के लिए लगा रही हूँ भोग के लिए। तो हमारे भृगु को खीरा पसंद है, ये आप सभी जानते हैं। तो वो क्या करता है ना कि जब भी वो खीरा देख लेता है ना ख़ास तौर से तो वो बड़ा खुश हो जाता है और उसकी फेवरेट चीज़ उसको मिल जाती है, तो वो लेने के लिए ना पीछे भी पड़ जाता है। मतलब देखिए वो फटाफट से आ गया, उसने एक ले ली थी तो मैंने उसको मना करा कि ये भगवान जी की थाली है, अभी भगवान जी के भोग लग लेने दे। तो यहाँ पर भगवान जी के लगाया है भोग। और ये देखिए ये प्लेट नई आई है मिष्टी के लिए, ये उसकी चाची ने भेजी है। तो उसी में ये जो है खाना खाएगी मिष्टी। और इसमें ये इतने सारे खन बने हुए हैं ना, तो उसको ये लगता है कि सारे जितने भी सारे ये खन बने हुए हैं इनमें सब में आप सारी चीज़ें डाल दो तो क्या ये थाली अच्छी लगती है, सुंदर लगती है दिखने में। तो यहाँ पर मिष्टी का खाना भी मैं रेडी कर दूंगी और इसके बाद बस अब हम खाना खाएंगे।
तो फ़िलहाल अभी खाना जो है
खा लेते हैं हम। और ऐसी प्लेट ना भृगु के लिए भी आई है, पर भृगु मोस्टली मेरे साथ ही जो है खाना खा लेता है क्योंकि मैं ही उसको खिलाती हूँ घर में, तो खाना वो खाता ही नहीं है अपने हाथ से, क्यों स्कूल जाता है जब तो खैर उसको खाना ही पड़ता है, पर वो जब भी घर में होता है तब वो मेरे हाथ से ही खाना खाता है। तो मैं उसके अलग से कोई प्लेट नहीं लगाती हूँ, मेरे साथ ही जो भी खाना मेरा रहता है मैं उसी में से उसको खिला देती हूँ, अलग से लगाने की ज़रूरत होती भी नहीं है। और यहाँ पर हम सब बैठ करके जो है खाना खा लेंगे अभी।
और diwali ki safai में बस अभी रसोई का काम जो होता है ना, डब्बे वगैरह धोना, सिर्फ अभी यही करा है। तो मैंने यही बोला है, पिछले वीडियो में बताया है कि अभी तो सिर्फ सिर्फ शुरुआत है, तो अभी बहुत सारा काम जो है करना बाकी है। तो आ, मतलब अभी मेरा ये है कि मैं मेरा मेरे माइंड में यही सेट है कि मैं जितना जल्दी हो सके इस रसोई को एक बार कंप्लीट कर दूं, क्योंकि के बहुत ज़्यादा काम जो होता है वो रसोई में ही मुझे मोस्टली लगता है, क्योंकि इतने सारे डब्बे वगैरह होते हैं, उनको वॉश करना, बर्तन भी काफ़ी सारे होते हैं, तो उसमें ना बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। तो सबसे अच्छी बात यही हो जाएगी मेरे लिए कि अगर मेरी रसोई सेट हो जाए तो अच्छा रहेगा। और यहाँ पर देखिए ये सिलेंडर वाले भैया आ गए थे, तो ये रखा नहीं था मैंने इसको जगह पे, तो मैं इसको इसकी जगह पर सेट कर देती हूँ। और कुर्सियों पर भी आपको कपड़े दिख ही रहे होंगे। अभी चारों तरफ ना बस फैलावड़ा ही फैला हुआ है। क्या करें, अभी diwali की सफाइयाँ चल रही है ना, तो घर में भी ऐसी ही हालत रहेगी। तो चलिए अपने वीडियो को यहीं पर एंड कर देती हूँ। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अब मैं मिलूंगी अपने नेक्स्ट ब्लॉग में आपसे, तब तक के लिए बाय बाय एंड सोने जाने से पहले लगा दूंगी मैं लॉक, क्योंकि सेफ्टी ज़रूरी है भाई।
और यहाँ पर
तो आप भी अपना ध्यान रखिए। Bye bye and take care, bye.